दोस्तो स्वागत है आपका बिहार नीज में दोस्तो मैं हूँ फिर दोस्त गनी और आप देख रहे हैं के डिवी लाइब दोस्तो आज हो चुका है 22 मई 2021 तो आज की बिहार की टॉप नीज लेक रहे हैं आपके लिए दोस्तो वीडियो इस्टार्ट करने से पहले आपसे क्रिक वेष्ट है अगर आप नई आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को सब्सक्रेब करके भी लाइगन को भी प्रिस कर दिजिए और सौथ में वीडियो को लाइक कर दीजे अपने दोस्तों के साथ सेल भी कीजे तो चले दोस्तों इस्टार्ट करते हैं आज की बिहार की टॉप नियूज दोस्तों देश के पच्छी मी भाग में कहर बरबा रहा है वहाँ पारा साम माने से पांच से आठ डिग्रे नीचे चला गया है जियन हवा में सिरावन सी महसूस हो रही है बहसाग के इस महने में सावन जैसी बरसावत की जड़ी लगी है जियन अगले 48 घंटे इसी तरिकी का मौसम बिहार में बने रहने के आसार है जियन आईमडी पटना की अधिकाड़ी के जैनकड़ी के मताबिक अगले 48 घंटे पर देश के कई हिस्वे में साम माने से मदम बारिस होने के आसार है नमई युक्त पुरूई हावा 30 किलो मिटर पर ती घंटा की रप्तार से पूरे बिहार में बहर रही है फिलहाल मई मेहने में खुसनुमा लग रहे इस मौसम के साइड इफेक्ट सरदी जुकाम और बुकार के रूप में सामने आ सकते ही दोस्तो कोरोना के दूसरे लहर ने सब के कड़ीबियों को अपने चपेट में ले लिया है इधर अरडिया जिला से एक बरी खबर सामने आ रही है जिहां अरडिया जिला से जेरियो के बिदायक असमित रिशी देव की पत्नी मंजुला देवी की मौत इसी दूसरे लहर के दौरान हो गई है जिहां अरडिया के रानी गर्ज से जेरियू के बिदायक असीमत रिसी देव की पत्नी मंजुला देवी की रिपोर्ट नेगेटिब आई थी लेकिन उनमे कोरोणा के पूरे लक्षन थे जिहां बिदायक की पत्नी की मौत की खबर सुनने के बाद मुक्यमंतर नितिस कुमार ने असीमत रिसी देव को फोन करके संताबना दी मुक्यमंत्रे नितिस कुमार से बाच्चित करने के दोरान विधायक असीमत रिशी देब ने मुक्यमंत्रे नितिस कुमार को बताया है कि अगर समय पर वेंटी लेटर की सुबीदा मिल जाती तो उनकी पतनी की जान बच जाती जहां बिधायक ने जब सदर अस्पताल में वेंटिलेटर को लेकर जानकरी जुटाई तो मालुम पराकी सदर अस्पताल में छे बेट के वेंटिलेटर तो हैं लेकिन सभी बंध हैं जियां इसके बाद भी डॉक्टर उन्हें बिधायक को सला दी ही कि हुए अपनी पत्नी को दूसरे जगे ले जाएं बाद में उन्हें फौर्ड बेस गंज ले जा रहा था काहे की सरकार ने आपदा के समय परभावित लोगों की भोजन की बिवस्ता में सहुलित परदान करने के उद्देशे से परतेक जीले में सामुदैक रसुली संचालित की है दोस्तों देस भड़ में करोना का कहड़ जाड़ी है यह करोना की वज़े से कल कार खाने बद हो गए है यह ऐसे में लोग फिर एक बार घर लोटने लगे हैं महराश्ट से बिहार आने वाले की संख्यां काफी अधीक है यह इस वज़े से टिकट के लिए लोगों को काफी इंतजार करना पर रहा है यह लोगों की इसी परिसानी को धियान में रखते हुए पूरों मद्दे रेलेवे ने पूने और छत्रपती सिवाजी महराज टर्मिनल से दानापूर दरबंगा भागलपूर के मद्दे चलाए जा रही दस इस्पेसल ट्रेनों की परिचलन अब्दी में बर्दी करने का फ यहां कोई रिस्तदार तो कोई बेटी या फिर बेटा की लासें को देखकर फूट फूट कर रो रहा है यहां तक कि आज कोरोना से हो रही मौतों को देखकर खुद परदार मंतिर नरंदर मोदी भी रोने लग गए जहां वारानसी से स्वास्त कड़िमें के साथ बाच्चि हम से छीना है मैं उन सभी को अपने सर्धान जली देता हूं यह उनके परिजनों के परतिसंताबना व्यक्त करता हूं आप आगे भी परदार मंतिर नरंदर मोदी के उस वीडियो को देखिए जिसमें वह भाबुक हुए हैं कि आप सबके इस कठीन परिश्रम और असीम प्रयासों के बावजूद भी हम अपने परिवार के कई सदस्यों को नहीं बचा पाए हैं इस वाइरस ने हमारे कई अपनों को हमसे चीना है मैं उन सभी लोगों को अपनी विनम्र सद्धाजनी देता हूं और उनके परिजनों के प्रती सांत्वना व्यक्त करता हूं दस्तव बिहार की सियासत में बहुबली नेताओं की धमक सुरू से ही देखी जाती है चिनाओं में एसे बहुबली नेताओं की पूछ परक हर पर्टी में होती रही है जिया बिहार में कुछ ऐसे ही बहुबली नेता है जिनकी हनक आज भी राजनीती में देखी जाती है लेकिन अब बहुबली का दور गुजर गया है जिन सियासी पहुंच का फाइदा उठा कर उनके बेटे मैदान में आगे हैं ये युवानेता अपने बहुबली इमेज नहीं बलकि राजनिती के नई धारा और विकास को फोकस करके सियासत में अपनी पहचान बनाने में जूटे हैं तो आईए एक नज़र डालते हैं इन युवानेताओं पर जो बहुत ही खामुसी से अपनी अहमियत दिखाते हुए आने वाले समय में बिहार के सियासत में धमक दिखा सकते हैं जिहां वो भी अपने भावबली पिता के इमेज से अलग रहकर जिहां अनन बहन इस वक्त सहरसा जेल में ततकालिन कोपाल गंच डीम की हतिया के आरॉप में बन हैं उसके बाद बात करते हैं सार्थक रंजन के बारे में तो पूरो सांसद पपू यदब के बेटे हैं सार्थक रंजन यह पूरो सांसद पपू यदब फिलहाल 32 साल पुराने एक मामले में जेल में बन है सार्थक रंजन की माप पूरो सांसद रंजीता रंजन कोंगरिस की एक बड़ी नेतरी हैं सार्थक रंजन दिल्ली से फर्ष्ट क्लास किर्केट भी खेल रहे हैं और किर्केट में ही अपना कैडियर बनाना चाहते हैं फिलहार राजनिते में उनका आना भी तैय माना जा रहा है क्योंकि पपु यादब जब जेल में थे तो अपने पिता की रियाई के लिए जिस तरीके से सोसल मीडिया में उन्होंने अपनी बात कही है जहां उसके बाद ये क्यास लगाया जा रहे हैं और क्यास तेज हो गए हैं कि बहुत जल्द साहर तक रिघَّंजन बिहार की सियासत में आपते पैर रख सकते है उसके बाद बात करते हैं उसमा सहब के बारे में तो स्वार गिए मुहमद साहब दिन के बेटे हैं उसमा साहब जहां साहब अदिन कतल के एक मामले में तीहार जेल में सजा काट रहे थे जहां कोरोना से उनकी मौत हो गई है जहां परिष्टितियां ऐसी बनी कि ऑसामा को अचानक से बिहार आना परा जहां ऑसामा भी एक तेज दराड चातर रहे हैं जहां दिल्ली के एक परतिष्ट से पराई की और उसके बाद एमेटी स्कूल से पराई करके उच्च सिक्षा पराप्त करने के लिए लंडन चले गए जहां वो एक कानून की पराई कर रहे थे फिलहाल ओसामा के बरते कद का अंताजा इसी से लगाए जा सकता है कि उनसे मिलने कई पार्टी के नेता सिवान पहुंचे जिया ओसामा और उनके पड़िवार के लोगों ने साफ कर दिया है कि साहब अदिन का पड़िवार पूरी मजबूती से आरजरी के साथ खरा रहेगा यह तेक परताब अदब जब सीवान पहुंचे थे तो उन्होंने ओसामा को अपना भाई बताया था जिया और उनके साथ पुरी मजबूती से खरे होने की बात कई थी ओसामा आने वाले समय में बिहार की सियासत में मजबूत रोल अदा करते दिख सकते ही दोस्तों सबजी की खेती करने वाले किसानों की कई मेहने की मेहनत दो दिन की बारिस में मिटी हो गई है जियां खेतों में तैयार सबजी हैं पुरी तरीकी से बरबाद हो गई है जियां इससे किसानों को लाहों रुपे का नुकसान हुआ है बच्चों की तरह देख बाल करके उगाई गई फसल पर किसान खुद ट्रेक्टर चलाने को मजबूर हो गया है बीते दिनों लगाई गई तौराई और पालक और कच्री के फसल भी पानी में डूप चुकी है किसानों को अब दोबारा जोताई करके फिर से फसल लगानी पड़ेगी यह दो दिन की बारिस और आंदी की वज़े से बेल पर लगने वाले सबी सबजियां खराब हो गई है यह दिया तौराई इस्ट्रोबेडी टमाटर तरबूज पालक आदी की फसल में बारिस का पानी जमा होने से सबजियां गल गई है यह पका हुआ टमाटर बीच से फट गया है घिया और तरबूज बारिस के पानी में तैर रहे हैं और टिंडे तो इस तरह की बरबाद हो गए है कि किसानों ने खेतों में ही डाल दी है जहां किसानों का कहना है कि 5 एकर जमीन पर मुस्किल से 10 किलो टिंडे ही बचे होंगी वहीं किसानों का कहना है कि सरकार की वोड़ से दिल्ली में किसानों का किसानी का दर्जा खत्म कर दिया गया है जिस वह जिसे नुकसान का मुआबजा मिलना तो दूर सरकार की वोड़ से किसानों को हुए नुकसान बड़ दुख भी जताए जाएगा दोस्तों देश में खाथ तेल की महेंगाई रोकने के लिए सरकार ने खास प्लान बनाया है जिहां सरकार ने किसानों को सोयाबीन और मुंगफली के उन्नत बीज बाटने की योजना बनाई है यह सरकार किसानों को मीनी किट बाटे जा रही है इस किट में सोयाबीन और मुंग फली समयते कई दालों के बीज दिये जाएंगी बता जा रहा है कि सरकार इसके लिए कड़ीब बेरासी करोर रुपे खर्च करेगी यह दरसल किसान चाहती है कि देश में दालों की पैदावार बराई जाए यह जिसे महिघाई पर लगाँ लगाया जासके केंदरे-किटसी मंतराने ने काहे कि राजे सरकारों के साथ प्रामर स variant करके मीनी किट बाटने की तैयाड़ी पूरी कर ली गई है यह इस साल करेवे 20 लाख किसानों को किट बाटी जाएगी यह इस किट का पूरा खर्च केंद सरकार ही उठाएगी यह किट में सोयाबिन, मुंगफली, तुल, उरद और मुंगदाल के बीज बाटे जाएगी वहीं दूसरी और सरकार ने बताया है कि राष्टी मदुमक्खी पालन और सहथ मिसन यानिकी अन्बे अच्एम के साथ मीठी करांती जैसे पहल से देश में सहथ का उत्पादन और नडियात बढ़ रहा है जैसे बेग्यानिक के तरीके से मदुमक्खी पालन के विकास के लिए मीठी करांती के तहत तीन सो करूर रुपे की मनजूरी दी गई है दोस्तो किसान आंदरन जारी है जैना इस करूणकाल में भी किसान दिली के बर्ड पर धर्ड़ ने हुए हैं जैना लेकिन अब करोणा के ड़ड से किसान भी घब राय हुए है भारते किसान यूनियन के प्रवक्ता गोपाल सिंग का कहना है कि सिंगू बोर्डर पर दो किसानों की कोरोना से मौत हो गई है जिया किसान ऐसे ही मरती रहे तो फिर कौन आन दरन कड़ेगा इसलिए मैं किसानों से अनरोध करना चाहता हूँ कि देश में संकट को देखते हुए हमें आन दरन को फिलाल के लığे अस्तगित कर दिना चाहिए जिया भपाल सिंग का कहना है कि किसान बचे रहेंगे तभी हम अन्नादाता कहलाएंगे जिया उन्होंने कहलेंगे हम भवे से में आन दरन करेंगे लेकिन अभी इस्तिती ठीक नहीं है जिया इस कठिन समय में हमें देश के साथ रहना चाहिए सोनी पत कुंडली बॉर्डर पर चल रहे किसान आंजलन में कोरोना ने दस तक दी जिया सिंगो बॉर्डर पर दो और किसानों ने इस कुरोना की वज़े से दम तोड़ दिया है दोस्तों देश में कुरोना के बरते संकर्मन को रोकने के लिए केंदर की मोदी सरकार ने वेक्सिन रसन अभियान तेज कर दिया है जिया इस समय देश में 18 से ज़्यादा अमरवाले सभी नागरेगों को वेक्सिन लगाई जा रही है ऐसे में सरकार अब आपको घर बेटे 5000 रुपे जीतने का मौका दे रही है जिया सरकार की वोड़ से जो भी वेक्ती वेक्सिन लगवाने का फोटो एक अच्छी टेग लाइन के साथ सेर करेगा उसे इनाम में 5000 रुपे दिये जाएंगी जिया तो आईए आपको बताते हैं कि कैसे आप घर बेटे 5000 रुपे जीत सकते हैं कमा सकते हैं तो माई गवर्मेंट इंडिया की ऑफिसीली ट्वीटर हिंडल पर इस बारे में जान कर दी गई है ट्वीट में कहा गया है कि अगर आपने हाली में वेक्सिन लगवाई है तो आप लाखों लोगों को वेक्सिन के लिए प्रेडित कर सकते हैं जेहां आप एक दिल्चस्पे टेग लाइन के साथ अपनी टिका करन वाली फोटो सेयर करें और रूपिया पांच हजार जीतने का मौका पाए है जेहां माई गवर्मेंट इंडिया ने ट्वीटर पर इसका लिंग भी सेयर किया है जेहां आप अपनी फोटो सेयर कर सकते ही जेहां हर मेहने 10 सेलेक्टेड टेग लाइन को सरकार के तरफ से 5,000 रुपे दिये जाएंगी यदि आप या पिर आपके पडिवार की किसी भी सदे से ने वेक्सिल लगवाई है तो टिका करण के महत्ते उपर एक अच्छी टेग लाइन के साथ टिका करण के तस्वीर सेर करें और लोगों को परिजित करें उसके बाद फिर आप 5,000 रुपे जितने का मौका पाएं दस्तों अगर आप बिजनेस करने की सोच रहे हैं तो फिर आपको बेहतर मौका मिलने वाला है और ये मौका आपको केंदर सरकार की और से मिलेगी जहां आप LPG डिलिवरी सेंटर खौल करके मोटी कमाई कर सकेंगी जहां दरसल कॉमन सर्विस सेंटर ने देश में एक लाख LPG वितरक के अंदर सुरू करने की याउसना बनाई है जहां इस याउसना पर कॉमन सर्विस सेंटर यानि कि CSC अगले साल मार्च तक काम सुरू कर देगी LPG डिलिवरी सेंटर गरामिन और अर्द सहरी छेतर में होंगी आपको बता दो कि CSC सुचना परोदगी की मंतरा लेके ताथ आता है अगर आप अपना बिजने सुरू करने की सोच रहे हैं तो फिर कॉमन सर्विस सेंटर यानि कि CSC स्कीम आपकी मदद करेगी जियां आप CSC की अधिकारिक वेबसेट पर जाकर आसानी से CSC सेंटर के लिए अपलाई कर सकते हैं जियां CSC की मंजूरी मिलने के बाद आप बैंकिंग, बिमा, पेंट कार्ड और पास्पोर्ट बनाने की सेवा दे सकते हैं यहीं नहीं, बिजली बिल का पैमेंट, IR, CTC से टिकट, बुकिंग, सिक्षा और कोसल विकास से जुड़े कोर्स की सर्विस भी दे सकते हीं अब सरकार CSC की जरिये LPG सेलंडर की डिलिवरी भी कर रही है जियां आपको बदा दे की अभी CSC देस भड़ में 21,000 LPG सेंटर संचलक कर रहा है जियां इसके लिए उसने BPCL, HPCL और IOC के साथ करार किया है CSC के परमंदक निदेसक डाक्टर दिने सित्यागी ने का है कि हम BPCL के साथ 10,000 LPG डिस्टिविजन सेंटर अस्थापित कर चुकी है हमने SPCL के साथ 5,000 और Indian Oil के साथ 5,000 LPG सेंटर अस्थापित की है हमारा मुख्य विस्तारन गरामी छेतरों में हो रहा है तो अगर आप भी बेरोजगार हैं और अच्छी खासी कमाई करना चाते हैं वो भी इजज़त के साथ तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं और इज़त के साथ कमा सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ CSC की वेबसेट पर जाकर के अपलाई करना होगा दस्तो बिहार में करोना से ठीक हो रहे हैं मरिजों में बलेक फंगस बहुत तेजी से पैर पसार रहा है जियां इसकी चपेट में आए मरिजों की जान भी जाने लगी है बिहार में दो और मरिजों की मौत बलेक फंगस के कारण हो गई है जियां इससे पहले भी दो लोगों की मौत हुई थी यानि कि अब तक बिहार में चार लोगों की इस ब्लेक फंगस यानि की इस आफ़त की चपेट में आने से हो गई है जियां इधर केंद सरकार ने इस बीमारी को महामारी घोसित कर दिया है बिहार में बलेक फंगस की चपेट में आकर दो और मर्जों की मौत हो गई इस खतरनाग बिमारी के करण वैसाली जिले के लाल गज की एक महिला और भागलपूर के नातनगर के एक यूओक की मौत हो गई यह वैसाली के कटारो पंचैत की वाड नमर आठ की रहने वाली महिला बलेक फंगस की सिकार बनने के बाद इलाज के लिए हाजिपूर के एक नीजी किलिनिक में लाए गई थी जहां उसकी मौत हो गई वही भागलपूर के नातनगर में बलेक फंगस से पिर्टी यूओको माया गंज अस्पताल में इलाज के लिए बढ़ती कराय गया था जहां उसकी भी मौत हो गई जहां इससे पहले दो और मर्जों की इस बलेक फंगस इस नई मुसीबत के हो गई है काइमूर की रहने वाली एक महला बलेक फंगस के सिकार बनकर इलाज के लिए वारा नसी गई थी लेकिन वहां उसकी भी जान चले गई जहां वही मुझषरपूर के एक व vinden की माई आईजी आई-एमस में आते समय एमबलेस में ही अगई थी जहां यानि की बहार में अब तक बलेक फंगस से चार लोगों की माउत हो चुकी है डूस्तो अगर आप बिहार के हैं और किसानी करते हैं खिती किसानी करते हैं तो फिर एख़े कil के लिए खुसकबरी है जी हाँ बिहार में खिती करने वाले किसानों को बिहार सरकार की दोरा बिहार फसल विमा या убийता का लाप दिया जाता है इस याउजना के थाथ फसल की बर्बादी होने पर सरकार की वोर्ड से आर्थिक मदद दी जाती है इसलिए किसान इस याउजना का लाब जरूर उठाएं या ताजा रिपोर्ट के मताबिक प्राकर्टिक आपड़ा जैसे बार सुखार औला विरिष्टी आदी के कारण फसलों की बर्बादी होने पर सरकार पैसा देती है किसानों को 7500 रुप्य परती हेक्टियर 20% तक च्छती होने पर मिलता है जबकि 10,000 रुप्य परती हेक्टियर 20% तक फसलों की च्छती होने पर मिलता है या बिहार में अगर आप धान मक्का सोयाबिन की खेती करने वाले हैं तो फिर आप आउल्लाइन के दोरा आविदन कर सकते हैं क्योंकि आउल्लाइन आविदन के परकड़िया 18 मही 2021 से सुरू हो गई है जो 31 जुलाइ 2021 तक चलेगी या इस अबदी तक आप आविदन को पूरा कर लें आविदन करने के लिए वेबसाइट है www.pacsaulain.bis.nice.in दस्त बिहार में नौकरी करने वाले नियोजिस सिचकों पर जबर दस्त कारवाई होने वाली है ताजा रिपोर्ट के मताबिक मुझफर पूर जिले के 2022 सिचकों का नाम निगराने भी भाग के पास भेजा गया है यह साथ ही इसकों लेकर दसा नर्दे सी भी जारी किया गया है यह खबर के मताबिक इन सिचकों की सूची राज सिचकों की राजस निदसक को भेजद दी गई है यहार निजी के इन एंटेडमें टिक असनाता के सहीते सभी दस्तावेच की जाँच की जाईगी फर्जी पाये जाने पर इन्हें बर्स खास्त कर दिया जाएगा जिन साथ ही साथ पैसों की भी रिकवरी होगी आपको बदब की बिहार में नियोजी सिच्चकों के दस्तावेज की जाँच को लेकर पटना हाई कोट ने सक्त आदिस दी है जिन इस आदिस का पालन बिहार सिच्चा विभाग सक्त के साथ कर रहा है जिस से बिहार में नियोजी सिच्चकों की बीच हरक अप मच गया है दोस्त बिहार में मुख्यमंतरे नितिस कुमार को सेलरी के साथ साथ कई तरके के सुबधाय मिलती है लेकिन इसके बारे में सरील लोगों को सही जान करें नहीं है आज इसी बिसे में एक रिपोर्ट के मुताबिक जाने की कोशिस करेंगे कि बिहार के मुख्यमंतरी नितिस कुमार को सलरी के अलावा कौन-कौन भते और सुबिधाय मिलती है तो चलिए जानते हैं कि सीम नितिस कुमार को कितने सलरी और कौन-कौन से सुबिधाय मिलती है तो सबसे पहले बात करते हैं कि ताजा रिपोर्ट के मुताबिक बिहार के मुख्यमंतरी के ताउर पर नितिस कुमार को 2,15,000 रुपे परतीमा वेतन मिलता है आपको बदद की सीम के मिलने वाले इस वेतन में बेसिक सलरी और मुख्यमंतरी को मिलने वाले अन्य भत्तों को भी सामेल किया गया है तो चलिए उसके बारे में भी बात करते हैं कि कौन-कौन से सुबिधाय मिलती है जहां मिली जनकरी की निसार बिहार के मुख्यमंतरी नितिस कुमार को सलरी के अलावा चिकिस्सा सुबिधाय, सरुक्छा सुबिधाय, आवसिये सुबिधाय, यात्रभत्ते, बिजली और फोन की सुबिधाय भी मिलती है इतना है नहीं पांच साल का कारेकाल पूरा करने के बाद नितिस कुमार को पेंसन के तोर पड़ भी राज्य सरकार के दोरा एक निस्चित धर्न रासे पर तीमा मिलेगी जिना साथे साथ उन्हें कई तरके के सिफ़ बिधायें राज्य सरकार के दोरा मुपते में दी जाएगी दुस्तों पच्छे मंगाल से बड़ी ख़बर सामने आ रही है जिना खबर है कि बीजेपी के सुबिंदरो अधिकाड़ी से वेश्ट बंगाल यानि कि पच्छिम बंगाल एलकसन हारी ममता बनरजी अब भावानेपूर सीट से उप चिनाव लड़ने जा रही है भावानेपूर से बिदाय का सुबन देव चट्टो पाध यह अपना इस्तफ़ा दे दिया जिया बिदानसबा चिनाव में ममता बनरजी ने अपने सीट भावानेपूर छोर कर सुबिंदरो अधिकाड़ी के खिलाफ नदी गराम से चिनाव लड़ा था इसलिए ममता बनरजी को छे मेंने के भीदर किसी सीट से नामंकित दाखिल करके चिनाव जीतना आनिवारी है जिया उप चिनाव जीतकर बिदाय का बनना होगा भारत के तीन सबसे ज़्यादा आबादी वाले राज्यों के मुक्यमंतर निटिस कुमार योगी अधिति नात और अदुड़ ठाखड़े सभी मुक्यमंतरी बनने के लिए बिदानसबा चुनाओं नहीं जीते हैं तीनों अपने अपने राजों की बिदान सभा की जगे बिदान पड़िस्दों के सदेसी हैं जिया नितिस कुमार एक मात्र ऐसे मुक्यमंत्री है जिन्होंने 36 साल पहले बिदान सभा चुनों लड़ा था दोस्तो एजराईल और फिलिस्टीन के बीच आखिरकार संगर्स वीराम पर सहमती बन गई है कड़े ग्याड़े दिनों तक दोनों देसों में चल रहे हैं खुनी खेल के बाद सीच फैड़ की घोस्मापूरी दुनिया के लिए रात की बात है क्योंकि इस लराय में विसो युद में बदलने की आसंका लगता और तेज होती जा रही थी यह इज्रैली मीडिया रिपोर्ट के मताबिक परदार मंतरी बेजियामी नेतियनी हाउने के सुरक्षा मंतरी मंडल ने गाजा पट्टे में 11 दिनों के सेयनी अभियान को रोकने के लिए संगर्स विराम को मंजूरी दे दी है हमास के एक अधिकारी ने भी सीच फैर की पुष्टी की है यह उन्होंने बताए कि यह संगर्स विराम सुकरवार तर के दो बज़े से परभावी हो गया है यह दो देसों की इस जंग में तुर्की, रूस और अमेरिका के परतेक्ष एंट्री के संभावना काफी बर गई है जिसकी वज़े से माना जा रहा था कि यह जंग वर्ल्ड वार का रूप ले सकती है हाले में लेबलान के तरफ से भी इजराइल पर रौकेट हामला किया गया था दोस्तों लाले पड़िवार में ट्वीटर पर सबसे जदा सक्रे रहने वाली रोहिनी आचारिया की एक दिन में दरजन भर से अधी की ट्वीट के बाद अब राज निती सुरू हो गई है जहां उन्होंने काई कि पंदर साल में सता में बैठे हैं लेकिन एक भी लिक्विड अक्सिजन प्लांट नहीं लगा सकी क्या समंदर को भी बिहार लाने का इरादा था इसके बाद कई और चीजों को भी रोहिनी ने लिखा जिसके बाद संतोस मानजी की पत्नी दीपा मानजी ने प्लेट वार कर दिया दीपा मानजी ने भी अपने अंदाज में रोहिनों को ठीक से रहने की नसियत देने लगी जियां उन्होंने का है कि बिहार में एक और बेटी इनसाफ मांग रही है जिसकी जिन्दगी लालो पडिवार ने बरबात कर दी उनका इसारा लालो परसाद यादब की बहु ए सोरिया की दरफ था जहां उन्होंने का है कि जिसके घर सीसे के बने हो वो दूसरों के घर में पत्थर नहीं मारा करते जहां ऐसे बैयानों के बाद अब ऐसा लग रहा है कि राजनितिक घरानों की बहुँ बेटी आमने सामने आ गई है दस्त बिहार के गरामिन अलाकों में हो रही मौत पर निता परतिफ़ तजस्भी अदब ने नारा जगी जाहिर की है यह तजस्भी अदब ने सियम नितिसकमार के ओपर आंकरों के हिराफिरी करने और फिर गलत रिपोर्ट पेस करने का आरूप लगाया है उनका कहरा है कि बिहार के गरामिन अलाकों में हजारों लोगों की मौत हो गई लेकिन सरकार इन आंकरों को छुपा रही है यह बिहार के निता परतिफ़ तजस्भी अदब ने ट्वीट करके का है कि कुरोना संक्रमन के कारण बिहार के गाउं टोदों में बहुत ही भयावा और खतरनाक हाला थे यह कहीं कोई जाज परख नहीं दवा अस्पताल और डॉक्टर तो बहुत दूर की बात है हजारों लोग माले जा रहे हैं जाल साज नितिस सरकार आँखों का परबंदन करके मस्त हैं मर रहे लोग जल रहे सब इनके लिए संक्या भी नहीं है यह एक अन्य ट्वीट में ते जिसे भी अदर ने का है कि मुझ़परपूर के सरमसपूर में सहतिस और हाजपूर के घोवरसपूर गाउं में पंदर लोगों की मौत हो चुकी है हजारों ऐसे गाउं हैं जहां आसातन दस से अधिक मौत हो चुकी है गाउं में करोना के लक्षन वाले लाखों मरीज हैं लेकिन कोई जाच नहीं यह कोई परवा नहीं बेसर में नितिस सरकार काउज़तों और आंकरों में ही चल रहे है नितिस सरकार की काड़े सहली पर तेजस भी एदब ने यह सवाल खरा कर दिया है यह तेजस भी एदब का मानना है कि कहीन कहीं सरकार लोगों के सामने गलत आंकरे पेस कर रही है वास्तविक सच्चाई कुछ और ही है ये बिहार के गरामिन अलाकों में इस्तिती बिल्कुल भी ठीक नहीं है ये बिहार के हजारों वो ऐसे गाऊं हैं जहां आस्थां 10 लगों की मौत हुई है लेकिन मौत के ये आंकरा बिहार सरकर के रिकॉर्ड में नहीं है दोस्ते बिहार में खेती करने वाले किसानों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है मिली जनकरी के मताबिक बिहार सरकार के कर्सी विभाग राज़ा की किसानों को खरीब फसल का बीज देगी यह इसको लेकर विभाग ने दिसा नर्देस भी जारी कर दिया है यह ताजा रिपोर्ट की मताबिक बिहार में 38 जिलों के 495 केंदरे पर किसानों को खरीब फसल का बीज दिया जाएगा आउलाइन आबिदन करने वाले समालाग किसानों को बारे हजार साथ सो बारे कोईंटल बीज उपलब देग कराया गया है जिया किसान इसका लाब उठा सकते हैं आप पपददे की बिहार करसे भी भाग ने बीज की कीमतों का भी नरधारन किया है जिया बिहार की किसान उसी कीमत पर अपने फसलों का बीज खड़ी दे सकते हैं और अपनी खेती की पैदावार को बरा सकते ही क्योंकि किसान को मिलने वाला ये बीच उन्नत किस्म का है दोस्तों बलेक फंगस के मामले का बरणा भारत के कई राजजों में जारी है जियां किन्द're सरकार ने राजजों को उसे महामारी के तोर पर घोस्त करने को कहा है इस बीच वायट फंगस के कम से कम चार मामले का पता बिहार के पटना में चला है जहां गौर करने वाली बात यह है कि वाइट फंगस संकर्मन के चार मरिजों में से एक पतना के मसहूर डॉक्टर भी है कई मेडिकल रिपोर्ट के मताबिक वाइस फंगस का संकर्मन बलेक फंगस या फिर मियो कॉमिक्स सिस ज्यादा खतरनाख है हाला कि इसका सबूत नहीं मिला है कि वाइट फंगस का संकर्मन अने राज़ों में फैल रहा है और नहीं ये भी पता चला है कि आखिर इस नए संकर्मन को क्या खतरनाख बनाता है खबर के मताबिक P.M.C.H. में मैक्राबालोजी भाग के परमुकर डाक्टर एस एन सिंग ने वाइट फंगस संकर्मन के चार मामनों का खुलासा किया था दोस्तर टूइटर पर बेबाग से अपनी बात रखने वाली आर जरी सुप्रिम मुदाल परसाद यादब की बेटी रोहिनी आचारे का अकाउंट टूइटर ने लॉक कर दिया है आपको बतादे की बिहार के पुरू उपमक्यमंत्री और राजसाबस संसद सुसल कमार मुदी पर टिप पनी करने की बाद उन्होंने टूइटर से इसकी सिकायत की थी जिसके बाद रोहिनी आचारे के अकाउंट पर एक्सन लेते हुए टूइटर ने उसे लॉक कर दिया यहार रोहिनी ने खुद इससे बात की जान कर दी है रोहिने का अकाउंट लॉक होने के बाद सुसिल कमार मोधी ने ट्वीट के जरी उन पर निसाना साथ तेवे लिकाया कि लालो के पड़िवार की एक बहुत ही मुखरम हिला सदे से के ट्वीटर अकाउंट को ट्वीटर ने मेरे खिलाब अपते जनक और अपमान जनक भासा का इस्तमाल करने के लिए लॉक कर दिया है यह इसके बाद उन्होंने रोहिने की ट्वीट को रिपोर्ट के जाने वाले स्क्रिन शॉट को भी सेड़ की है सुसिल कुमार मोदी के इस ट्वीट के बाद रोहिनी आचारिया ने एक बार फिर से उनके और बिहार के बधाल स्वास्त विवस्ता पर तजकस्त विए फेस्बुक पर पोस्ट किया है अपने पोस्ट में उन्होंने लिखा है कि वाह क्या अचिब मेंट है यही फुरसती अस्पताल बिनाने अम्बोलेस आक्सिजन सप्लाई दवा सप्लाई में ये तड़ परता दिखाए होती तो मेरे सांसत मेरा बिहार भी वाह वाही करता आपकी लेकिन अपसोस बेटी बेहनों को आगे करके अपनी नाकामियों को पैंतरे बाजी करके महा मारी की इस विपदा में मुद्य से भटका रहे हैं आप कभी नहीं सुधर सकती दोस्तों बेगुस रहे के सदर अस्पताल ने सौस्त बिवाह की काया कल्प यौजना में पूरे बिहार में पर्थम अस्थान पराप्त किया है जिसमें बिहार राज सौस्त समित्री के दोरा काया कल पर याउदना के तहत पूरे बिहार के सदर अस्पतालों की रेंकिंग जारी की है जिसमें विबिनस धांत के आधार पर इस अस्पताल को एकान नवे पॉइंट अंठाने में परते सथ आंके मिले हैं यहां अक्सर देखा जाता है कि सरकारी अस्पताल के बारे में लोगों की सोच अलग-अलग होती है लेकिन बेगुसराय सदर अस्पताल ने इस सोच को पुरी तरीके से बदल दिया है अब यहां आने वाले भी आपको किसी बड़े नेजी क्लिनिक जैसे ही नजारा देखने को मिलेगा यहां आपको बतादे कि सदर अस्पताल में इलाज की बिवस्ता साप, सपाई, लाइटिंग, पार्किंग, साज, सज्जा और अन्यातियाद होने के सुबिद हैं नोग सही ते, छेसे बंदों की जाज के बाद रंकिंग जारी की जाती है जिसमें बेगुसराय सदर अस्पताल पूरे बिहार में अवल अस्थान आया है वहीं इसके ताथ सदर अस्पताल बेगुसराय को इनाम के रूप में 50 लाग की रासी दी जाएगी जिसमें सदर अस्पताल की उपादक्च आनुद सर्माने बताया है कि काया कल प यह उजना के ताथ सदर अस्पताल बेगुसराय ने पूरे बिहार में सहतिस जिलों को स्वास्ताल बेवस्ता में पीछे छोड़कर पहला अस्थान प्राप्त किया है दस्तों तेल कमपनी इंडियन ओयल ने अपने बोकताओं को कई तरह की सिवाय दे रही है यह कमपनी ने एक के ट्विट की जरी बताया है कि अब इंडियन ओयल के गराको को कई नई सुबिदा देने जा रही है इसके साथी कमपनी ने अपने वार्सिक नतीजों का भी एलान किया है यह कमपनी की नई सेवायों से रसुई गैस और बगताओं की जिंदगी और आसान हो जाएगी साथी सेलेंडर से जुरी कई तरह की की टेंसन भी दूर होगी इंडियन ओयल ने सिलेंडर बुक करने के नियमों में भी बदलाव किया है यह पहले गराको को गैस एजनसी में जाकर या पिर एजनसी के नमबर पर फोन करके रीफलिंग बुक करना पड़ता था अब सिर्फ मिस कॉल के जरी ही सिलेंडर बुक हो जाएगा और आपको मुबाइल नमर पर इसकी जानकरे भी मिल जाएगी यह कंपनी ने अपने गराको को इंडियन एक्स्ट्रा तेज सिलेंडर की सुभीदा भी दी है यहां सिलेंडर उच्चत अच्छता वाला होगा जिससे गराको को LPG की उच्चतम क्वालिटी मिलेगी इससे खाना जल्द पकेगा और गलनियों का समय बचेगा साथ ही खाने की क्वालिटी भी बहतर होगी अपने गराको को रसुई गैस खत्म होने की टेंसन से बचाने की लिए काँंबा सिलंडर की पेसकास की है यह इसके ताहत वोक्ता आम सिलंडर के साथ 5 किलोगाHAN च्छोटी सिलंडर भी लेसकेंगी यह ऐसे में मुखे सिलंडर की खत्म होने पर नए सिलंडर की डिलिबरी तक Departmentって च्चोटे सिलंडर से काम चलाआ जाया सकेगा जहां सहरों में अकेले रहने वाले लोग चातर और परवासी कामगार जिनकी गैस की खापत कम है और वे गैस पर ज्यादा खर्च भी नहीं चाते हैं उनके लिए कमपनी ने छोटू सेलेंडर का आफर दिया है जहां 5 किलोग्राम का ये सेलेंडर इंडियन की उमंग एप के जड़े बुक कर सकेंगे इसके लिए आपको उमंग एप डालोड करना होगा और गैस किनक्सन की जानकड़ी देकर गैस बुकिंग से लेकर बुकिंग हिस्टिरी जानने जैसे कई सेवाएं भी ले सकते हैं दोस्तों देश में जहां करोना और बलेक फंगस को लेकर संकट गैराता जा रहा है वह किर्सी कानूनों के खिलाफ किसानों को आंदलन जारी है और वह धरनास तक पर जस्के तस बेटे हुए हैं यह हर तरफ किसान आंदलन को खत्म करने की मांग उठ रही है यह दरसल यहां बड़ी संक्या में लोग मौजूद है सरकार ने भी किसानों को आंदलन खत्म करने या फिर इसे कुछ समय के लिए टाल देने की अपिल की है इसे बीच भारत किसान यूनियन की निता राकेश टिकेट की तरफ से बयान सामने आया है और उन्होंने काहे कि किसान आंदलन खत्म नहीं होगा राकेश टिकेट ने ट्वीट करके काहे कि किसान आंदलन अब तीनों किर्सी के काले कानून वापस होने के बाद MSP पर कानून बनने के बाद ही खत्म होगा जहें इससे पहले मीडिया से बात करते हुए राकेश टिकेट ने काहिए कि जितने भी पत्रकार या फिर पुलिस कर्मियों की कोरोना से मौत हुई है कोई भी यहां धरना अस्तल पर नहीं आया था जेराकेश टिकेट ने कही कि बीमारी का रास्ता अस्पताल और आंद्रोन का रास्ता संसत तक जाता है जेराकेश टिकेट ने कही कि आंद्रोन में किसी भी किसान को कोरोना नहीं हुआ है जेराकेश टिकेट ने कही कि सरकार ये गलत फहमें अपने दिमाग से निकाल दे तोले मैई 2021 को समाप्त होए हपते के दौरान देश में बिरोजगारी दर बरकर 14.5 फिजदी पर पहुंच गई है जो अपरेल में 8 फिजदी पर थी जिया हाला कि इसी अब्दी में इस साल पहले से तुलना कड़े तो 8 फिजदी कम है इस से एक सब्ता पहले यानि कि 9 मैई को स मात सब्ता में बिरोजगारी दर 8.67 फिजदी थी जहां कहने का मतलब है कि हपते भर में बिरोजगारी की दर कड़ी दो गुनी होई है जहां आखरे बताते हैं कि यह पिछले 45 सब्ता का उस्चतम अस्तर है अगर यही हालात बना रहे हैं तो पिर आने वाले वक्त में बिरो रोजगारी होगी दोस्तों आज का निस बस यह तक कैसा लगा ज़र अपना सुझाओ देजेगा नेचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अगर आप नहीं आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर देजिए अपने द